हेलो दोस्तों, आपने प्याज के पराठे, मूली के पराठे, गोभी के पराठे, आलू के पराठे तो बहुत खाए होंगे, तो इसीलिए ना आज हम आपके लिए लेकर आए हैं gajar ka paratha. देखिए कितना फूला फूला सा बन रहा है। और दोस्तों हमने इसे न्यू ट्रिक के साथ बनाया है। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे ना तो जो स्टफिंग है खाने खाने मतलब खाने में कच्चा कच्चा सा लगता है, जैसे बहुत से लोग ऐसे घिस के मसाला डाल के बना देते हैं तो खाने में उतना मज़ा नहीं आता। तो हमने टोटली इसे अलग तरीके से बनाया है। तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखेंगे ना तभी समझ में आएगा आखिर बनाने का सही तरीका क्या होता है, कैसे बनाया जाता है। तो इधर आप लोग देख सकते हैं स्टफिंग कितना अच्छे तरीके से फैला है दोस्तों। और जो पराठा है ना एकदम फूला फूला सा बनेगा, ना तो कहीं से फटेगा, ना तो भरने में प्रॉब्लम होगी। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसको बनाने के लिए ना आपको लेना होगा गाजर, और गाजर के ऊपर का जो ये छिलका है इसको हटा दें। हटाने के बाद इसका जो हेड और टेल वाला पार्ट होता है काट के निकाल लें। फिर इसके बाद इसको धुल दें एक बार पानी से, और फिर इसके बाद ना इसे कद्दूकस कर लेना है, यानी रगड़ लेना है। तो हम इसे रगड़ लेते हैं फटाफट से। तो आपको भी ना इसी तरीके से रगड़ना है। तो बस इसी तरीके से गाजर को कद्दूकस कर लेना है। तो हमने इसे घिस लिया है। तो चलिए अब आटे को फटाफट से गूंथ लेते हैं। आटा गूंथने के लिए यहाँ पे हमने ले लिया है। इसमें डालेंगे ना थोड़ा से नमक डालना है और एक छोटा चम्मच अजवाइन को डाल दे। इसको डालने से ना पराठे का जो टेस्ट होता है वो दोगुना हो जाता है, बढ़ जाता है। और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी को डालकर इसको गूंथ लेना है। और और आप जब भी ना पराठा गूंथें तो उसको नरम गूंथें। जितना नरम गूंथेंगे ना पराठा फटता नहीं है, एकदम अच्छे से आप स्टफिंग को भर के उसे बेल पाएंगे। तो बस इसी तरीके से आपको भी गूंथ लेना है। तो हमारा आटा रेडी है। चलिए अब स्टफिंग को रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने पैन को रख दिया है स्टफिंग तैयार करने के लिए। तो इसमें थोड़ा से डाल देंगे तेल या घी, आप जो पसंद करते हैं उसको डालें। तो हमने डाल दिया है। अभी जब मेल्ट हो जाए घी या तेल ना गर्म हो जाए तो इसमें डाल देना है अदरक लहसुन का पेस्ट कूट के डालना है। इसको हल्का से एक मिनट तक भून लेना है। फिर इसके बाद इसमें ऐड कर दें प्याज। अगर आप लाइक करते हैं तो प्याज को डालें, वरना ना डालें। प्याज को भी हल्का से दो मिनट तक भून लें। तो यहाँ पे हमने सभी चीज़ों को भून लिया है। अब इसमें ऐड कर देंगे घिसे हुए गाजर को। गाजर को डालकर उसे बढ़िया से अलट पलट के चला के इसे फाइव मिनट के लिए ढक देना है और बीच में एक बार और चला देना है। तो दोस्तों यहाँ पे फाइव मिनट हो चुका है। चलिए इसको खोल के चेक कर लेते हैं और इसमें मसाले को ऐड कर देते हैं। तो इसमें डाल देना है स्वाद के अनुसार नमक, एक छोटा चम्मच धनिया का पाउडर, एक छोटा चम्मच सब्जी मसाला और एक छोटा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डाल देना है। बस इतना सा मसाला इसमें डालना है, इतने से ही बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगा। तो दोस्तों बस इसी ट्रिक के साथ बनाएंगे ना तो जो गाजर होता है वो भी हल्का से पक जाता है, भुना जाता है और खाने में ना कच्चा नहीं लगता। और फिर से इसे ढक दे दो मिनट के लिए। तो यहाँ पे हमने फिर से इसे खोल के चेक कर लिया है, जो स्टफिंग है रेडी हो चुका है।
तो दोस्तों बस इसी तरीके से आपको भी स्टफिंग को रेडी कर लेना है। तो यहाँ पे ये रेडी है, इसको उतार लेते हैं गैस पे और चलिए फटाफट से ना पराठे को बना के दिखाते हैं आपको। पराठे को बनाने के लिए सबसे पहले आपको लोई लेना है। लोई को ना बड़ा साइज़ का ही लें, तब पराठा ना भरेंगे फटेगा नहीं। इस तरह से फैला लेना है। फिर स्टफिंग को इस पे रख के पैक करना है। अंगूठे की सहायता से दबाइए स्टफिंग को नीचे, आटे को ऊपर उठाना है। इस तरह से करते हुए ना इसे पैक कर देना है और जो एक्स्ट्रा आटा बचता है ना उसे काट के निकाल देना है। और फिर इसके बाद इसमें सूखा आटा लगाकर इस तरह से फैला के पूरी के जैसा और इसे ना चकले पे प्रेस कर दें या फिर हाथ के द्वारा फैला लें। और इसे ना साइड में इसकी बेलन चलाएं, बीच में ना चलाएं वरना जो पराठा है फट जाएगा। अगर साइड से ऐसे बेलेंगे ना पराठा फटेगा नहीं, आप इसे आसानी से बेल भी पाएंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे हमारा जो पराठा है कहीं से फटा नहीं है, हमने दो तीन बना के रख लिया है। अब चलिए ना इसे फटाफट से सेक लेते हैं। दो तीन बना लेंगे तो आपको सेकने में आसानी रहेगी। तो यहाँ पे हमारा जो तवा है गर्म हो चुका है, तो इसमें हम पराठे को डाल देते हैं। और जब पराठा नीचे की तरफ सिक जाए तो इसे पलट देना है और पलट के इसके छोड़ देना है नीचे की तरफ पकने के लिए। और इस तरह से देख लेना है, अगर नीचे की तरफ हो जाए तो इसके ऊपर घी या तेल को लगा के छोड़ देना है ताकि जो पराठा है ना अच्छे से पक जाए नीचे की तरफ। तो हमारा नीचे की तरफ भी पक चुका है ना, इसको पलट के इसके ऊपर भी तेल को लगा लगा देंगे और इसे इस तरह से ना धीरे धीरे प्रेस करेंगे तो जो पराठा है ना अपने आप फूलेगा और बहुत ही बढ़िया से फूलेगा। धीरे धीरे इस तरह से इसे प्रेस करना है हल्के हाथों से। तो आप लोग देख ही रहेंगे देख ही रहे होंगे कितना अच्छे से पराठा जो है फूला है हमारा। तो देखिए कितना बढ़िया से फूल गया है। अब इसको हम अपने एक प्लेट में उतार के रख लेते हैं। बस इस तरीके से हम अपना सारा बना लेते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे जो पराठा है बन के रेडी है, हमने आपके साथ सर्व कर दिया है। तो अगर आप सबको वीडियो पसंद आए लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पे पहली बार आए हैं ना सब्सक्राइब जरूर करके जाना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय महाकाल।